Hello friends, welcome to RC info. मेरा नाम रीता चौधरी है। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। ऐसे ही अपना और अपने परिवार वालों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहे, अच्छे रहे, मस्त रहें। आज के वीडियो First use syndrome के बारे में है, तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो First use syndrome क्या होता है, देखिए आप इसको मैं अपनी भाषा में बताती हूँ कि मानिए कि आपके पास कोई पेशेंट Hemodialysis के लिए आया है, ठीक है, और आपने उसको पहली बार Dialyzer यूज़ किया, मीन्स कि पहले भी आप उसको Dialyzer यूज़ कर चुके हैं, लेकिन आप उसको फर्स्ट यूज़ कर रहे हैं Dialyzer का, और वो Dialyzer का यूज़ होते ही पेशेंट बोलता है कि मुझे तो चेस्ट पेन हो रहा है, या मुझे खुजली हो रही है, या उसकी बॉडी में चकते रेड कलर के या चकते हो जाते हैं, या उसकी स्किन का कलर पेल हो जाता है। It means उसको जो Dialyzer हम यूज़ कर रहे हैं फर्स्ट टाइम, उसकी वजह से क्या हो गया है, रिएक्शंस हो गए हैं। इसको हम बोलते हैं First use syndrome. इसका मतलब ये नहीं है कि पेशेंट आपके पास पहली बार Hemodialysis पे आया है, इससे पहले भी पेशेंट Hemodialysis पे आ चुका है, लेकिन अचानक से उसको हम पहली बार फर्स्ट यूज़ कर रहे हैं Dialyzer का, ठीक है, और उसकी वजह से क्या हो रहा है, फ्रेश Dialyzer का यूज़ करने की वजह से उसको क्या हो रहा है, इस तरीके के प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो that is called First use syndrome. ये जो पूरा मतलब प्रॉब्लम्स होती हैं जिसमें इचिंग वगैरह और सारा शिवरिंग वगैरह, ये किस में आती हैं, एनाफाइलेटिक रिएक्शन में आती हैं। और ये एनाफाइलेटिक रिएक्शन क्या होते हैं, इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया, तो आप गो थ्रू करें मेरे अदर, अदर वीडियोस को तो आपको मिल जाएगा। साथ के साथ ये जो problem होती है ये मेनली स्टरलाइजिंग एजेंट की वजह से होती है, क्योंकि हमारे जो ट्यूबिंग और जो Dialyzer हैं जिस फैक्ट्री से बनकर आते हैं वहाँ पर इनको स्टरलाइज करने के लिए हम इथाइलिन ऑक्साइड और गामा रेज का यूज़ करते हैं। अगर वह प्रॉपर प्राइमिंग नहीं होती है और ये रह जाते हैं तो उसकी वजह से ये problem होती है, और मेनली ये problem इथाइलिन ऑक्साइड की वजह से होती है, ठीक है। अब यहाँ पर ये बताया कि ये जो First use syndrome है ये दो प्रकार का होता है, टाइप ए और टाइप बी। मतलब टाइप ए में type A First use syndrome में रिएक्शन काफ़ी सीवियर रहते हैं, टाइप बी में भी रह, टाइप बी में थोड़ा कम रहते हैं, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें तो क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, देखिए जिनको भी First use syndrome होता है उनकी स्क्रीन सॉरी उनकी स्किन में क्या हो जाता है, हाइव्स। वैसे तो हाइव्स का मतलब छल्ले होता है, लेकिन यहाँ पर हाइव्स का मतलब रेडनेस टाइप का है, ठीक है। इचिंग, खुजली वगैरह होती है पेशेंट को, साथ के साथ उसकी स्किन का कलर भी चकते चकते साथ के साथ क्या हो जाता है, पेल कलर का दिखाई देने लगता है। बीपी लो हो सकता है पेशेंट का। Construction sorry construction of the airway, मतलब एयरवे में ब्लॉकेज पता चलता है, उसकी जो टंग है वो सूज जाती है, थ्रोट भी सूज जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है। पेशेंट की पल्स जो है वीक भी हो सकती है, तेज़ भी हो सकती है। पेशेंट को नोजिया, Vomiting, डायरिया हो जाता है। डिजीनेस और फेंटिंग, मतलब पेशेंट सोता सोता सा फील होगा या पेशेंट कभी कभी बेहोश भी हो जाता है। इसके साथ साथ पेशेंट को चेस्ट पेन, बैक पेन, ठीक है, और पाल्पेशन जैसी problem, प्रूराइटिस मीन्स खुजली वगैरह हो जाती है और अदर माइल्ड सिम्टम्स भी आ जाते हैं ड्यूरिंग डायलिसिस के समय न्यू डायलाइज़र यूज़ करने पर। ठीक है, कॉजेज़ क्या क्या होते हैं? सबसे पहला कॉज है first use dialyzer for hemodialysis. अगर हम पहली बार Hemodyalisis पे, मतलब Hemodyalisis कई बार हो चुकी है, लेकिन अगर हम पहली बार मतलब क्या कर रहे हैं, डायलाइज़र यूज़ कर रहे हैं, पहले भी वो कई बार डायलाइज़र से डायलाइज़र से डायलिसिस करा चुका है Hemodyalisis, लेकिन अचानक हमने पहली बार उसको ये डायलाइज़र लगाया है और उसको इस तरीके की problem होना शुरू हो जाए। स्टेलाइजिंग एजेंट जैसे इथाइलिन ऑक्साइड वगैरह की वजह से ये problem हो जाती है, क्योंकि प्रॉपर प्राइमिंग ना हो और प्राइमिंग में ये रह जाता है ट्यूबिंग या डायलाइज़र में। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ भी इनएडिक्वेट रिंसिंग <coughs> डायलाइज Hemodyalisis करने से पहले different type of dialyzer membrane, जैसे पहले सेलफोन वगैरह की जो मेम्ब्रेन थी वो यूज़ करते थे तो उससे भी पेशेंट को इस तरीके के सिम्टम दिखाई देते थे। अब ये जो डायलाइज़र मेम्ब्रेन होती हैं ये अगर हम बात करें तो जो सेलुलोज मेम्ब्रेन है वो ज़्यादा बायोकम्पेटेबल होती है, सॉरी वो कम बायोकम्पेटेबल होती है बजाय हमारी पॉलीसल्फोन के। अब बायोकम्पेटेबल मतलब जो ह्यूमन बीइंग को सूट हो, मतलब जो ह्यूमन बीइंग के अकॉर्डिंग मतलब आ, उसको कोई problem ना दे कोई चीज़, तो वो क्या होती है कि ह्यूमन बीइंग के अकॉर्डिंग या एनिमल बीइंग के अकॉर्डिंग क्या होती है, सुटेबल होती है। तो सेलुलोज मेम्ब्रेन इतनी सुटेबल नहीं है ह्यूमन बीइंग के लिए जितनी पॉलीसल्फोन मेम्ब्रेन होती है। तो कई बार <coughs> कुछ मेम्ब्रेन से, चाहे वो सेलुलोज मेम्ब्रेन हो या पॉलीसल्फोन मेम्ब्रेन हो, उससे भी आ, उसकी मेम्ब्रेन भी अगर हम डायलाइज़र में यूज़ करते हैं तो भी काफ़ी problem होती है, लेकिन सेलुल पॉलीसल्फोन मेम्ब्रेन ज़्यादा बायोकम्पेटेबल है बजाय सेलुलोज मेम्ब्रेन के। रीजनरेशन में कहीं दिक्कत हो, सैनिटाइजेशन में कहीं दिक्कत हो, साथ के साथ एनाफाइलेक्सिस रिएक्शन के समय भी इस तरीके से हो सकता है कि बैक्टीरिया वगैरह आ रहा हो तो उसकी वजह से, ठीक है, एनाफाइलेटिक एजेंट की वजह से भी। और कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं जिन वो जो बहुत ही ज़्यादा हाइपर सेंसिटिव, मतलब आप बोल सकते हैं तीनों में, तीनों के लाइन का मतलब क्या है कि ऐसे पेशेंट जिनको कि मोस्ट प्रोबेबली चीज़ों से क्या हो जाती है, एलर्जी होती है और वो ज़्यादा मतलब सेंसिटिव होते हैं, किसी भी चीज़ के कांटेक्ट में आए तो उनको कुछ ना कुछ problem हो जाए, तो ऐसी चीज़ ऐसे ऐसे पेशेंटों के साथ भी ये problem देखने को मिलती है। ट्रीटमेंट क्या है इसका? ट्रीटमेंट है यूज़ दो डायलाइज़र। देखिए हमें मोस्टली वो डायलाइज़र यूज़ करने चाहिए जो कि गामा रे डायलाइज़र और ट्यूबिंग जो कि गामा रे से स्टरलाइज हो बजाय इथाइलिन ऑक्साइड के। दूसरी चीज़ क्या है, the syndrome can be minimise. Patient को रीयूज डायलाइज़र की तरफ ज़्यादा ले जाना चाहिए बजाय, जैसे बहुत सारे पेशेंट क्या बोलते हैं जब भी आएंगे तब आ, पहली मतलब नया डायलाइज़र ही यूज़ करेंगे, तो पेशेंट को आप बेनिफिट बताएं कि रीयूज डायलाइज़र के क्या क्या फ़ायदे हैं, जिससे कि वो ये बार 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 नया डायलाइज़र यूज़ करने से बेटर है कि उसी डायलाइज़र को रीयूज़ कराएं। अगर कोई भी न्यू डायलाइज़र नहीं है नीड, ठीक है, अगर आप देख रहे हैं कि इस पेशेंट को न्यू डायलाइज़र की नीड नहीं है तो पेशेंट को उसके फ़ायदे और नुकसान बता के आप उसको रीयूज़ पर लेकर आएँ। साथ के साथ अगर दिख रहा है कि भाई First use syndrome के रिएक्शन के जो सिम्टम्स हैं वो सस्पेक्टेड हो रहे हैं, तो Hemodylisis को तुरंत स्टॉप कर देना चाहिए। सर्कुलेशन से पेशेंट को जो ब्लड सर्कुलेट हो रहा है उसको अलग क्लैम्प करके अलग कर देना चाहिए पेशेंट को, ठीक है। इसके बाद कोशिश करनी चाहिए कि आपके पास जो भी डायलाइज़र आ रहे हैं वो पॉलीसल्फोन फाइबर मेम्ब्रेन से बने हों। साथ के साथ the treatment of type A reaction pre treated by antihistamine steroid then stopping the dialysis treatment. जो टाइप ए रिएक्शन जो होते हैं, टाइप ए रिएक्शन वाले जो First use syndrome जो होता है उसमें कोशिश करनी चाहिए एंटीहिस्टामिन और स्टीरॉयड दिया जाए और साथ के साथ इमीडिएट बेसिस पे dialysis भी बंद कर देनी चाहिए और ब्लड को कभी भी रिटर्न नहीं करना है, वरना तो आपको और सीवियरिटी वाले रिएक्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और टाइप ए को अगर प्रिवेंट करना है, जैसे टाइप बी तो थोड़ा देर पे होता है, और अगर टाइप ए रिएक्शन को आपको प्रिवेंट करना है तो आपको ध्यान रखना है कि रिंसिंग प्रॉपर होनी चाहिए। टाइप बी रिएक्शन जो है एनाफाइलेटिक रिएक्शन की वजह से भी हो सकता है, लेकिन टाइप ए मेनली किसकी वजह से होता है, प्रॉपर रिंसिंग ना होने की वजह से। अब ये क्या बोल रहा है कि reuse of the dialyzer avoiding, हमेशा use adequate sterilization technique for the dialysis machine. देखिए आप dialysis मशीन को भी स्टरलाइज कर रहे हैं तो उनको प्रॉपर तरीके से स्टरलाइज करें, क्योंकि मैंने बताया कि First use syndrome के जो रिएक्शन है वो एनाफाइलेटिक रिएक्शन से भी जुड़े हुए हैं, ठीक है। और रीयूज़ द dialyser, dialyser को रीयूज़ करना चाहिए और A N sixty nine membrane को क्या करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। अगर कोई पेशेंट ए सी ई इनहिबिटर ले रहा है, ए सी ई इनहिबिटर वो ब्लड प्रेशर के ट्रीटमेंट के लिए ली जाती है, ठीक है। इसका आपको गूगल पे मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो आप मुझे बताइएगा, मैं इसको पूरा बता दूंगी। Rinse new dialyzer with the normal saline before hemodialysis treatment and reprocessing stop that do not remove the membrane protein coating, ठीक है। आप क्या करना है आपको, आपको जब भी पेशेंट आ रहा है प्रॉपर तरीके से Hemodylisis ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले मशीन की भी और जो डायलाइज़र है उसको किससे, डायलाइज़र ट्यूबिंग को नॉर्मल सैलाइन से प्रॉपर तरीके से रिंस करना है, ठीक है। सारे रीप्रोसेसिंग के भी उसको पेशेंट को बताएं रीयूज़ के फ़ायदे, जिससे कि पेशेंट रीयूज़ करवाए और हम रीप्रोसेसिंग वगैरह को प्रॉपर करके पेशेंट को प्रोटीन की जो कोटिंग होती है उस वो ना छूटे डायलाइज़र से, इससे बचा पाएँ और अच्छी dialysis दे पाएँ। तो ये था First use syndrome. अगर इसमें कुछ आपको ऐसा लगता है जो कि इन अप्रोप्रिएट हो या आप उसको नहीं समझ पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट्स में लिखिए, मैं ज़रूर बताऊँगी। Thank you.